वंदे मातरम, जय भारत। भाई राजीव दीक्षित अमर रहे, जय महाराणा प्रताप। मात्र सत्तावन वर्ष का जीवन काल और लगातार पिछले चार सौ बयासी वर्षों से नाम है विश्व के प्रत्येक व्यक्ति की जुबान पर, उस व्यक्ति को कहते हैं महाराणा प्रताप। महाराणा प्रताप नाम है धर्म रक्षा का, महाराणा प्रताप नाम है कर्म का, महाराणा प्रताप नाम है समानता का, महाराणा प्रताप नाम है संघर्ष का, महाराणा प्रताप नाम है संस्कृति रक्षा का। भारतीय इतिहास में एक ऐसे महान योद्धा महाराणा प्रताप के विषय में आज हम आपसे चर्चा करेंगे। अक्सर हमारे मन में बहुत सारे प्रश्न प्रत्येक महापुरुष को लेकर चलते रहते हैं, उन्हीं प्रश्नों का जवाब हम आप तक पहुंचाएंगे और उम्मीद करते हैं कि कमेंट के रूप में आप क्या सोचते हैं, क्या हमारे विचार उचित हैं या इनमें कोई कमी है, वो दीजिएगा। मेरा जो सबसे पहला प्रश्न है कि आखिर महाराणा प्रताप ने अकबर के साथ युद्ध किया ही क्यों? महाराणा प्रताप भारतीय संस्कृति में पले बढ़े और जिस देश का राजा होता है उसकी प्रजा उसी की संस्कृति का पालन पोषण करती है, या मैं ये कहूं उसी की संस्कृति के अनुसार चलती है। उदाहरण के लिए वर्तमान काल में जिन भी देशों पर इंग्लैंड या अमेरिका का अधिकार रहा, आज भी वहां उनकी संस्कृति का प्रभाव सीधा सीधा देखा जा सकता है। ठीक इसी प्रकार से महाराणा प्रताप के मन में भी एक प्रश्न बार बार आता आता होगा कि अगर अकबर का साम्राज्य उनके क्षेत्र में मेवाड़ पे लागू हुआ तो उनकी संपूर्ण संस्कृति नष्ट हो जाएगी। और इसी पीड़ा को बार बार समझते हुए, क्योंकि भारतीय संस्कृति और विदेशी संस्कृति, यानी कि जिस संस्कृति में अकबर का जन्म हुआ, जिस संस्कृति को अकबर मानता था, उसमें दिन रात का अंतर था। और ये पीड़ा कहीं ना कहीं महाराणा प्रताप जी को क्षण क्षण खा रही होगी। जहां हम नारी को देवी का दर्जा देते हैं, उसके ठीक विपरीत अकबर की संस्कृति में नारी को शोषण किया, शोषित किया जाता है, भोग की वस्तु समझा जाता है, तो क्या हालत होगी मेरे परिवार की? क्योंकि हमें ये पश्चिमी और वामपंथियों ने हमारे मन मस्तिष्क में एक विचारधारा भर दी है कि राजाओं ने सदा शोषण ही किया है। ऐसा नहीं है मेरे दोस्तों। अगर राजाओं ने शोषण किया होता तो भारत विश्वगुरु कैसे बना? अगर राजाओं ने शोषण किया होता तो भारत का पूरी वैश्विक अर्थव्यवस्था में तीसरा हिस्सा कैसे रहा? ये तब ही संभव है कि जो राजा है वो अपनी प्रजा का संपूर्ण ध्यान रखते हुए उससे अधिक से अधिक उत्पादन ले और उस उस उत्पादन के माध्यम से पूरे विश्व में अर्थव्यवस्था को कब्जा करे, पूरी अर्थ विश्व की अर्थव्यवस्था को अपनी अर्थव्यवस्था के साथ जोड़े, या मैं कहूँ वैश्विक संसाधनों को भारत की तरफ मोड़े। तो ये निर्धारित है कि हमारे राजा महाराजा, मैं नहीं कहता सभी के लिए, लेकिन अधिकतम हमारे राजा महाराजाओं ने शोषण नहीं पोषण पे कार्य किया, ना केवल अपने आप को शक्तिशाली बनाया बल्कि प्रजा को भी शक्तिशाली बनाया। तो ठीक ये जो संस्कृतियों का भेद था, एक तरफ शोषण ही शोषण और एक दूसरी तरफ पोषण ही पोषण, यानी कि चींटी से लेकर शेर तक की रक्षा एक संस्कृति इस बात की गवाही देती है, और दूसरी संस्कृति जिसमें चारों तरफ शोषण ही शोषण है। तो संस्कृति रक्षा के लिए महाराणा प्रताप ने युद्ध किया अकबर के साथ। दूसरा प्रश्न जो मेरे दिमाग में बार बार घूमता है कि महाराणा प्रताप के हत्यारे कौन? जब भी किसी महापुरुष का मैं जीवन पढ़ता हूं तो एक ही सवाल मेरे मन में उठता है कि इसका हत्यारा कौन? मुझे जो लगता है कि महाराणा प्रताप ने अपने जीवन को केवल भारतीय संस्कृति, स्वाभिमान की रक्षा के लिए खत्म कर दिया। आज महाराणा प्रताप जी की आत्मा जहां कहीं भी होगी वो ये सोच रही होगी, इन दुष्टों के लिए मैंने अपने जीवन को समाप्त कर दिया। आप कल्पना कीजिए, जिस महाराणा प्रताप ने सब कुछ बलिदान कर दिया, और केवल महाराणा प्रताप ने नहीं, उसके साथ भीलों ने, आदिवासियों ने, सभी समाज के सभी अंगों ने समान रूप से बलिदान दिया। मात्र महाराणा प्रताप नहीं। ऐसा कहकर भी हम महाराणा प्रताप की हत्या करते हैं। जो व्यक्ति ये सोचता है कि हल्दी घाटी में केवल महाराणा प्रताप का रक्त गिरा या केवल राजपूत का रक्त गिरा, वो सबसे बड़ा हत्यारा है महाराणा प्रताप का। क्योंकि महाराणा प्रताप को महाराणा प्रताप बनाने के लिए सबसे बड़ा बलिदान दिया।
उस उस माई ने जिसने उस वंश की रक्षा के लिए अपने बच्चे का बलिदान दे दिया, उस मां ने, याद करो वो मां कौन थी? क्या वो मां राजपूत थी? तो सबसे बड़े हत्यारे महाराणा प्रताप के वो लोग हैं जो ये कहते हैं जय राजपूत जय महाराणा प्रताप, जय धरती मां जय महाराणा प्रताप, जय भारत जय महाराणा प्रताप, जय भारतीय संस्कृति जय महाराणा प्रताप। अगर महाराणा प्रताप को बचाना चाहते हो तो भूल जाओ कि महाराणा प्रताप राजपूत थे। महाराणा प्रताप हर उस व्यक्ति का अधिकार है महाराणा प्रताप के ऊपर जो वर्तमान में भी भारतीय संस्कृति, धर्म, राष्ट्र, समाज और जीव रक्षा के कार्य में लगा हुआ है। दूसरा सबसे बड़ा महाराणा प्रताप का हत्यारा वो व्यक्ति है। महाराणा प्रताप का जीवन हमें संदेश देता है शक्ति के लिए, सामर्थ्य के लिए, बलिदान के लिए, मातृभूमि की भक्ति के लिए, जीवों से प्रेम के लिए, सभी समाज के अंगों को समानता के लिए। समाज में जो व्यक्ति जातीय व्यवस्था के आधार पर महापुरुषों को टारगेट करते हैं वो दूसरे सबसे बड़े हत्यारे हैं महाराणा प्रताप के। आज इस देश में ऐसी व्यवस्था खड़ी हो गई है कि एक महापुरुष पर अपनी जाति का पेटेंट लगाने के लिए लड़ाइयां होती है। कुछ समय पहले एक लड़ाई चल रही थी कि पृथ्वीराज चौहान गुज्जर हैं या राजपूत। राजपूत समाज के लोग बस स्टैंडों पे, चौराहों पे प्रदर्शन कर रहे थे। मुझे तो लगता है कि उनमें से एक भी व्यक्ति क्षत्रिय नहीं था। ना पृथ्वीराज चौहान गुज्जर थे, ना पृथ्वीराज चौहान राजपूत थे। पृथ्वीराज चौहान मात्र एक राष्ट्रभक्त थे। संस्कृति, संस्कार, धर्म, प्रकृति और धरती मां की रक्षा करने वाले इन सब के पुत्र थे। तीसरे महाराणा प्रताप का सबसे बड़ा हत्यारा है वो व्यक्ति जो अपने शरीर की शक्ति सामर्थ्य को नष्ट कर रहा है। आज सबसे अधिक जो लोग ये कहते हैं जय राजपूत जय महाराणा प्रताप, वो शराब, बीड़ी, सिगरेट, हुक्का, ना जाने अनेकों पदार्थों के माध्यम से अपने शरीर को नष्ट कर रहे हैं। जो महाराणा प्रताप शक्ति और सामर्थ्य का प्रतीक था, भला उसके वंशज कैसे वो लोग हो सकते हैं जो शराबी हैं, जो बीड़ी पी रहे हैं, जो सिगरेट पी रहे हैं। सबसे बड़े वो हत्यारे हैं जो अपने शरीर को नष्ट कर रहे हैं महाराणा प्रताप के।
इसके बाद महाराणा प्रताप के सबसे बड़े हत्यारे वो लोग हैं जो विदेशी संस्कृति का पालन कर रहे हैं। आप कल्पना कीजिए, जिस महाराणा प्रताप ने अकबर की विदेशी संस्कृति को रोकने के लिए भीली भील आदिवासियों और समाज के सभी अंगों को साथ लेते हुए अपने प्राणों की आहुति दे दी, आज मंदिरों के अंदर केक काटे जा रहे हैं। अपने जन्म दिवस के अवसर पर बच्चे स्वेच्छा से केक काट रहे हैं। वो केक नहीं, वो महाराणा प्रताप को टुकड़े टुकड़े कर रहे हैं, क्योंकि ये कार्य महाराणा प्रताप को, मैं बार बार मेरे मन में प्रश्न उठता है, महाराणा प्रताप का हत्यारा अकबर नहीं थे, विदेशी नहीं थे, महाराणा प्रताप के हत्यारे हम लोग हैं। प्रत्येक वो परिवार जो विदेशी संस्कृति के आधार पर चल रहा है वो महाराणा प्रताप का हत्यारा है। महाराणा प्रताप मात्र केवल आपके घर में तस्वीर लगाने से तुम्हारा अधिकार नहीं हो सकता, महाराणा प्रताप की जिंदाबाद कहने से तुम्हारे तुम्हारा अधिकार नहीं हो सकता। प्रत्येक वो व्यक्ति महाराणा प्रताप ने विदेशी आक्रमणकारियों को रोकने के लिए बलिदान दिया। आज हम स्वेच्छा से विदेशी वस्तुओं का इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारे सुबह से लेके, हमारी आंखें खुलने से लेके और हमारी आंखें बंद होने तक हम विदेशी सामान पर आधारित हैं। हम स्वतः विदेशी सामान की, विदेशी कंपनियों की गुलामी स्वीकार कर रहे हैं। मानता हूं वर्तमान व्यवस्था के अनुसार कुछ मजबूरियां हमारी हो सकती हैं, लेकिन अधिकतम हम स्वदेशी वस्तुओं का इस्तेमाल करें, क्योंकि महाराणा प्रताप ने बलिदान दिया विदेशी संस्कृति को रोकने के लिए। तो प्रत्येक वो व्यक्ति जो विदेशी वस्तुओं का, विदेशी कंपनियों का, विदेशी संस्कृति को ताकतवर बनाने के लिए कार्य कर रहा है, वो महाराणा प्रताप का हत्यारा है। महाराणा प्रताप कोई शरीर नहीं है, महाराणा प्रताप सोच है, सोच है। आप सोचिए जरा, सोच है महाराणा प्रताप। अगला जो प्रश्न मेरे मस्तिष्क में उठता है अक्सर कि महाराणा प्रताप का वंशज कौन, उत्तराधिकारी कौन? क्या ये पूरा जो एक जातीय तंत्र इस राष्ट्र में स्थापित हो गया है, जहां राजपूत भी हैं, जहां पे ब्राह्मण भी हैं, सभी क्या उत्तराधिकारी इसी आधार पे तय किए जाते हैं? और इस प्रश्न का जवाब मैं अपने मन से देता हूं कि आज अगर मेरा शरीर समाप्त हो जाए तो मेरे वंशज कौन?
तो मेरे मन से वो आवाज आती है कि जो मैंने नौ संकल्प लिए हैं, भारत के प्रत्येक जिले में गुरुकुल की स्थापना, गो रक्षा, अनाथ बच्चों की शिक्षा, जो भी व्यक्ति इन संकल्पों को पूरा करेगा या इन संकल्पों को पूरा करने के लिए प्रयास करता रहेगा, प्रत्येक वो व्यक्ति मेरा वंशज है, प्रत्येक वो व्यक्ति मेरा भाई है, प्रत्येक वो व्यक्ति मेरी जाति का है। तो ठीक इसी प्रकार से मुझे लगता है कि महाराणा प्रताप का सच्चा वंशज प्रत्येक वो इस राष्ट्र ही नहीं, भारत ही नहीं, पूरे विश्व में रहने वाला कोई भी व्यक्ति जो अपनी संस्कृति की रक्षा के लिए कार्य कर रहा है, अपने देश की रक्षा के लिए कार्य कर रहा है, वो प्रत्येक व्यक्ति महाराणा प्रताप का वंशज कहलाएगा। इस आधार पर आप कल्पना कीजिए, क्या जिस गांव में मैं बैठा हूं उस गांव की जो सीमाएं हैं, मात्र शराब के सेवन से उस गांव की सीमाएं सिमट गई है, तो क्या वो महाराणा प्रताप के वंशज हैं? क्या वो व्यक्ति जो शराब पी रहा है, क्या वो व्यक्ति जो अपने माता पिता की रक्षा नहीं कर पा रहा, अपने माता पिता को भोजन नहीं दे पा रहा, क्या वो व्यक्ति जो अपने परिवार का पालन पोषण नहीं कर पा रहा, क्या वो महाराणा प्रताप का वंशज है? क्या मात्र किसी जाति विशेष में जन्म लेने से वो महा महाराणा प्रताप के उत्तराधिकारी हो सकते हैं? नहीं। तो मुझे लगता है इस विषय पे हर एक व्यक्ति जो संस्कृति, संस्कार, राष्ट्र, धर्म और समाज की रक्षा का कार्य कर रहा है, वो महाराणा प्रताप का वंशज। और मुझे गर्व है कि मैं भी महाराणा प्रताप का वंशज हूं, मैं भी महाराणा प्रताप का वंशज हूं और मेरे रगों में भी महाराणा प्रताप के संस्कार घूम रहे हैं। और उन्हीं संस्कारों की उन्हीं संस्कारों की शक्ति है कि आज जिस पथ पे मैं चला हूं, मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि जब तक मेरी सांस चलेगी, मेरा प्रत्येक कदम राष्ट्र के लिए चलेगा, प्रत्येक कर्म धर्म के लिए चलेगा, प्रत्येक कर्म समाज के लिए चलेगा। तो मैं वंशज हूं और मैं ही नहीं, इस पथ पे चलने वाला प्रत्येक व्यक्ति महाराणा प्रताप का वंशज है। तीसरा जो प्रश्न मेरे मस्तिष्क में बार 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 घूमता है, हमें हमारे इस पथ पे लेके आ, ले, लेके आने वाले जो सबसे पहला जीवन का मोड़ था, वो हमने भगत सिंह जी का आधे घंटे का एक एपिसोड देखा और हमारे जीवन में परिवर्तन आया। हमें सही दिशा परमात्मा के द्वारा मिली, बाबा जयराम दास जी के बारे में के द्वारा मिली, लेकिन सही रास्ता कि वर्तमान परिस्थितियों में हमें क्या करना है उसकी जानकारी हमें भाई राजीव दीक्षित के बारे में मिली, राजीव दीक्षित जी के द्वारा मिली। तो आज के समय में हम महाराणा प्रताप जी को श्रद्धांजलि कैसे दें?
जब भी किसी महापुरुष का जन्म दिवस आता है या अंतिम दिवस आता है तो श्रद्धांजलि या बधाइयों के ताते लग जाते हैं। सभी व्यक्ति एक पोस्टर डिजाइन कर देते हैं और उस पर एक अपना चित्र और एक उस महापुरुष का चित्र और डिस्प्ले कर देते हैं। मुझे लगता है ये कोरा पाखंड है। महाराणा प्रताप को अगर श्रद्धांजलि देना चाहते हो तो मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। जिस पावन भूमि पर महाराणा प्रताप ने बलिदान दिया, जिस पावन भूमि पर भील और आदिवासियों ने बलिदान दिया, जहां पर उन वीरों का रक्त पड़ा, उस स्थान पर रक्त तलाई बन गई। और उस रक्त तलाई के अंदर एक स्कूल चलता था जो पुरातत्व विभाग ने यह कह के बंद करवा दिया कि स्कूल पुरातत्व विभाग के जो संग्रहालय हैं वहां नहीं हो सकता। ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन ठीक वहां पे मजार भी है, उसे पुरातत्व विभाग बंद नहीं करवा पाया। मुझे, मैं बार बार कहता हूं, मुझे इस सृष्टि के प्रत्येक जीव से प्रेम है। जितना प्रेम मैं हिंदू से करता हूं, जितना प्रेम मैं ईसाई से करता हूं, जितना प्रेम मैं सिख से करता हूं, जितना प्रेम मैं मुसलमान से करता हूं, मेरे प्रेम में भिन्नता कभी नहीं आती, क्योंकि मेरा मूल परमात्मा है, मेरा मूल धर्म है। और धर्म का अर्थ कहीं हिंदू, सिख, मुस्लिम, ईसाई नहीं है। धर्म का अर्थ है परमात्मा ने जितने भी जीव बनाए हैं, वनस्पतियां बनाई है, इन सब की रक्षा करना, इन सब के बीच में संतुलन बनाना, प्रकृति के पांचों तत्वों की रक्षा करना, ये धर्म है। और मेरा धर्म मुझे कहता है कि मैं प्रत्येक जीव से प्रेम करूं। लेकिन जिस संस्कृति की रक्षा के लिए बलिदान दिया महाराणा प्रताप जी ने, वहां पे एक शिक्षा का मंदिर भी होता था और एक दूसरा जो मजार भी होती थी। लेकिन शिक्षा का मंदिर बंद कर दिया गया, लेकिन मजार जारी है। तो अगर आप महाराणा प्रताप को श्रद्धांजलि देना चाहते हो तो वहां पे एक शिक्षा का मंदिर स्थापित कीजिए। महाराणा प्रताप के जो अधूरे कार्य हैं, पुनः भारतीय संस्कृति को स्थापित कीजिए, प्रयास कीजिए। इतना प्रयास अगर आज आपने कर दिया कि मेरे घर में आज के बाद कभी भी केक नहीं कटेगा, जन्म दिवस पर पीपल लगेगा, बड़ लगेगा, गरीब की मदद होगी, अपने सामर्थ्य को हम बढ़ाएंगे, यज्ञ करेंगे, तो आपने महाराणा प्रताप को श्रद्धांजलि दे दी। और इतना भी आप नहीं कर सकते तो आप महाराणा प्रताप के हत्यारे हो रहोगे और आपको कभी भी आपके पूर्वज माफ नहीं करेंगे। वंदे मातरम, जय भारत। भाई राजीव दीक्षित अमर रहे, जय महाराणा प्रताप।